रात को एक वजे एक कैब निकलती है गौवा से बैंगलॉरू के लिए और बैंगलॉरू से 200 किलोमेटर पहले यानि कि गौवा और बैंगलॉरू के बीच में 200 किलोमेटर पहले एक चितर दुर्ग नाम की जगा पड़ती है वहाँ पर जो कैब थी उसके अंदर एक महिला बैठी हुई थी उसके साथ उसका कुछ सामान भी था और जो कैब ड्राइवर होता है वो उस जगा पर आकर अपनी कैब को तेजी से भगा कर एक लोकल पुलिस टेशन के अंदर रोकता है रोकने के बाद गाड़ी से तेजी से उतरता है और उतरने के बाद वहाँ पर जो पुलिस वाले होते हैं उनकी फोन पर किसी और से बात कराने लगता है आखिर कौन थी वे महिला और उस कैब ड्राइवर ने ऐसा क्यों किया और किस से उनकी पुलिस वालों की बात कराई पूरी सचय जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है जीतू सौरोत और आप लोग देख रहे हो तिरचीबा चैनल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें और पेज को फॉलो करना न भूलें आज की जो घटना है ये स्टार्ट होती है बैंगलोरू से और जो घटित होती है वो होती है गोवा में तो आप लोग कह सकते हो ये घटना निकल कर आ रही है गोवा से तो यह कहानी है एक लड़की की जिसका नाम होता है सूचना सेट और जिसका जनम होता है कोलकता में आज से लगबग 49 साल पहले वो लड़की कॉलकात्ता से अपनी पढ़ाय लिखाई करती है और पढ़ाय लिखाई में काफी ज़्यादा होश्यार होती है याने कि एक तरह से बिलियंट मैंड आप लोग उसको कह सकते हो और उसके बाद वो बैंगलारू आती है और वहाँ पर आकर अपनी एक AI कंपनी की सुरुवात करती है याने कि आपनी एक कंपनी बनाती है जो अल्टीफीसियर इंटेलजेंट पर काम करती है याने कि पैसों के उसके पास कोई भी कमी नहीं थी और अच्छी तरह से अपने जीवन में वो पूरी तरह से सक्सेज थी अब इस घटना में होता क्या है कहानी स्टार्ट होती है छे जनवरी से छे दनवरी 2024 की बात है वो लड़की बैंगलोरू से गोवा आती है अपने चार साल के बेटे के साथ गूमने के लिए तो फ्लाइट के जरीए वो अपने बैटे के साथ बैंगलोरू से गोवा आती है और गोवा के अंदर उसने पहले से एक होटल बुक किया हुआ था उस होटल में जाकर वो चेक इन करती है यानि कि वहाँ पर जाकर वो फैर जाती है अब उसके बाद उसका प्लान था कि दो तीन दिन इधारी गूमना फिरना है यानि कि गोवा के अंदर इधर उधर गूमने का उसका प्लान था अपने बच्चे को गूमाने का उसका प्लान था अब इसके बाद 6 जनवरी के बाद 7 जनवरी आती है 7 जनवरी को दोनों मावेटे गोवा के अंदर ही गुमने के लिए निकल जाते हैं उसके बाद दोबारा होटल के अंदर आते हैं और फिर 8 जनवरी को भी इसी तरह से निकल जाते हैं और फिर दोबारा होटल के अंदर आते हैं यानि कि 8 जनवरी की साम को वो होटल के ही अंदर होते हैं अब इसके बाद 8 जनवरी को रात को लगबग एक वजे जो लड़की होती है सूचना सेट वो रिसेप्शन पर फॉन करती है और फॉन करके बताती है कि मुझे अर्जेंट में एक कैप चाहिए बैंगलोरू जाने के लिए उसके बाद जो रिसेप्शन पर वरकर होते हैं यानि कि रिसेप्शन वाले जो होते हैं वो उनसे पूछते हैं कि आखिर जाना किसको है तो जो लड़की होती है वो बताती है कि मुझे ही जाना है और मैं बाई रोड ही जाऊंगी उसके बाद होटल वाले आई जाती है लेकिन वो और जिद पर जाती है और कहती है कि नहीं मुझे बाई कैब ही जाना है आप लोग मेरी एक कैब की अरेज्जमेंट करा दीजिए तो उसके बाद जो होटल के करमचारी होते हैं वो एक लोकल एजंसी से बात करते हैं और वहां से एक कैब बुक करा दी जाती है गोवा से बैंगलारू जाने के लिए तो रात के लगबग एक वजे वे महीला उस होटल से चेक आउट करके उस कैब में बैठती है और उसके साथ में एक बड़ा सा सूटकेश था और कुछ सामान था उन सभी को कैब में रखवाए जाता है होटल के करमचारियों के द ठेरे हुए होते हैं वो घूमने फिरने के लिए इधर उधर निकल जाया करते हैं तो उसी टाइम पे जो होटल का स्टाफ होता है वो सभी कमरों की सफाई करने लगता है इसी तरह से एक करमचारी जो सूचना सेट थी उसके कमरे में भी चला जाता है और वहाँ पर जैसे व की सूचना दे देता है होटल का मेनेजर वहीं पर आता है और आने के बाद उन सभी चीजों को देखने के बाद सीधा पुलिस को फोन करता है यानि कि गुवा की जो पुलिस होती है उसको सूचित करता है और उसके बाद पुलिस वहां पर आ जाती है पुलिस आने के बाद इस होटल से चेक आउट किसने किया था तो उसके बाद जो होटल का स्टाफ होता है वो पूरी की पूरी जो घटना करम है उसको बता देता है पुलिस को वे बताते हैं कि इस तरह से यहां पर एक सूचना सेट नाम की लड़की रुकी हुई थी और उसने अचानक से रात को एक वजे चेक आउट किया था उसके बाद जो होटल वाले होते हैं वो पूलिस को एक और एहम जानकारी देते हैं वह लोग बताते हैं कि जब इस औरत ने चेक इन किया था तो तब उसके साथ एक बच्चा था वो भी लगबग चार साल का लेकिन जब चेक आउट किया था तो उसके साथ वो बच्चा नहीं था इस बात को सुनने के बाद पुलिस का भी थोड़ा बहुत माथा ठनक जाता है और इसके बाद जो पुलिस होती है वो CCTV की जो रिकॉर्डिंग है उनको चेक करती है चेक करने के दौरान उनको पता चलता है कि आठ तारीक की सामको जब ये और इस होटल के अंदर आती है यानि कि गुमने फिरने के बाद जब इस होटल के अंदर चेक इन करती है आती है दौरा से तो उस टाइम पे जो बच्चा था वो उसी के साथ था लेकिन जब रात को एक बज़े यहां से जाती है उस टाइम पे वो बच्चा उनके साथ नहीं था तो दोस्तो इसके बाद वो पुलिस होती है वो कैप ड्राइबर के पास फॉन करती है और उसे कहा जाता है कि जो तुमारी कैप के अंदर जो लेडी है उन से हमारी बात करवाई तो जो कैप बाला होता है वो उस फोन को उस लड़की को पकड़ा देता है और उसके बाद उस लड़की से पुलिस वाले बात करते हैं और उसे पूछते हैं कि मैडम जब आपने इस होटल में कमरा लिया था तो तब आपके साथ एक छोटा सा बच्चा था वो कहां पर है दोस्तो उसके बाद जो सूचना सेट है वो पुलिस को बताती है कि जो मेरा लड़का है वो मेरे ही किसी जानने वाले के पास मैंने छोड़ रखा है गोवा के अंदर ही बाद में मैं जब आउंगी उसको अपने साथ ले जाउंगी तो उसके बाद पुलिस पूछती है कि उसका एड्रेस दीजिए तो सूचने सेट जो है वो बिना डरे एक एड्रेस पुलिस को लिखवा देती है अब उसको देखने के बाद पुलिस वाले भी सोचते हैं कि साइद हमसे कोई गलती हो गई है और ऐसा नहीं है हम बेवज़ा ही इस ओरत के उपर सक कर रहे हैं लेकिन दोस्तों पुलिस वालों का दिमाग एक अलगी तरह से काम करता है और इसी वज़े से तरह तरह के मुद्रिमों को पकड़ा जाता है पुलिस वाले अपने एक साथी को उस एड्रेस को देते हैं को पता चलता है कि जो एड्रेस दिया गया है वो बिलकुल फरजी है इसके बाद पुलिस का जो सक है वो काफी ज़्यादा गहरा हो जाता और तभी पुलिस दुबारा से उस कैप ड्राइबर के पास फोन करती है और उसे कहती है कि फिल हाल तुम कहां पर हो तो उस पुलिस टेशन के अंदर इस गाड़ी को ले जाना और ले जाने के बाद वहां पर जो पुलिस मौझूद हो उनसे हमारी बात करवा देना और अगर तुम्हें को पुलिस टेशन नहीं देख रहा है तो तुम चाय पानी पीने के बाहने से गाड़ी को रोको और वहाई के किसी लोकल से किसी पुलिस टेशन का पता ढूंडो और पता ढूंडने के बाद उस पुलिस टेशन में जाकर इस तरह से हमारी बात करवा देना तो दोस्तों इसके बाद वो जो cab driver होता है वो पुलिस की दी गई instruction को follow करता है क्योंकि वो गोवा का local था और उसको पता था कि इस तरह की घटनाएं भी हो जाती है तो इसमें पुलिस का साथ देना सही होता है तो पुलिस के instruction को follow करता है और वहीं पे cab को side में लगाता है चायपानी पीने के बाहने से और वहीं के एक local से पूचता है कि यहां आसपास कोई police station है या नहीं तो उसके बाद जो local होता है वो उसको बताता है कि यहीं पर एक पासी में आई मंगलम police station है तो उसके बाद जो driver होता है, cab driver होता है वो cab में बैठता है और उस cab को लेकर तेजी के साथ उसी police station के अंदर जाकर गुसा देता है तब तक उस सुलक्चना सेट को पता चलता है कि यह हो क्या रहा है उससे पहले ही वो phone मिलाकर police वालों की उनसे बात करवा देता है उसके बाद गोवा police है, उस police से बात करती है और वो उससे कहती है कि यह इस तरह से एक case है और यह जो lady है इस के अंदर, इस cab के अंदर यह सक्के दाएरे में है तो आप लोगों से गुजारिस है कि किरपया इसकी जो अच्छी तरह से तलासी लो और इसका जो सामान है उसकी भी तलासी अच्छी तरह से ली जाएं उसके बाद जो पुलिस वाले होते हैं वो उस lady को वहां से उतारते हैं और जो महिला पुलिस करमचारी होती है वो उस lady के अच्छी तरह से तलासी लेती है और उसके बाद जो lady का सामान है उसको भी उतारा जाता है उतारने के बाद जैसे ही वो पुलिस वाले उस बैक को खोलते हैं बड़े वाले बैक को तो जो लेडी होती है वो काफी ज़्यादा घवरा जाती है और उसके चेहरे से घवरा हाट साप जलक रही थी पुलिस वाले बैक को खोलते हैं और खोलने के बाद देखते हैं कि बैक के अंदर उपर कपड़े लगे हुए हैं और उन कपड़ों को जैसे ही हटाये जाता है तो उसके अंदर नजारा देखने के बाद पुलिस वाले भी अपने कदम पीछे हटा लेते हैं उस बैक के अंदर एक छोटे से बच्चे की डैड बोडी थी जिसको तोर मरोड कर उस बैक के अंदर रखा गया था अब दोस्तों इसके बाद जो पुलिस वाले होते हैं गोवा पुलिस वाले से कहती है कि ये जो लड़की है इसको अपनी रासत में ले लीजिए और इससे डैड बोडी को जो बच्चे की आपको डैड बोडी मिली है इसको पोर्ट माडम के लिए मौर्चरी में बेज तो पुलिस वाले ऐसा ही करते हैं और गोवा जो पुलिस होती है वो वहां से निकल देती है लगबग दो तीन घंटे के सफर के बाद वो लोग उस पुलिस टेशन के अंदर पहुँच जाते हैं और जाने के बाद कागजी कारवाई करने के बाद उस लड़की को जो सूचन सेटी है उसको अपनी रासत में लेते हैं और रासत में लेकर वो वापस गोवा की तरफ वहां से निकल देते हैं अब रास्ते में पुलिस के दमाग में बहुत सारे सवाल थे कि आखिर इस बच्चे को किसने मारा अगर इस माने मारा है तो क्यों मारा है क्या परिस्तितिया रही होंगी इन सबी सवालों के जबाब पूछने के लिए पुलिस सूचना सेटी से पूछता चालू करती है रास्ते में ही उसके बाद सूचना सेट्ट पुलिस को बताती है अपनी पूरी के पूरी कहानी अच्छी तरह से सूचना सेट बताती है कि मैंने अपनी जो IT कंपनी है उसका स्टाइट अप किया हुआ था तभी मेरी मुलाकात एक बैंकर्ट रमन नाम के लड़के से होती है जिसका परीबार काफी पैसे वाला था और काफी पढ़ी लिखी फैमली उनकी थी उसके बाद मैं उससे साधी करती हूँ और साधी करने के 8-9 साल हमारे बड़े ही अच्छी तरह से बीचते हैं 8-9 साल के बाद हमें एक बच्चा होता और बच्चा होने के बाद कुछ दिनों बाद ही आपस में रिस्तों में दरारे पढ़ने लगती है इसी अनवंद के चलते हम लोग डिवॉस का केस फाइल करते हैं और हम दोनों का डिवॉस भी हो जाता है लेकिन जो ये बच्चा था हमारा चार साल का हो चुका था तो अब बात आती है इसकी कस्टेडी की सूचना सेट अपने पती से इतनी नफरत करने लगी थी कि वो नहीं चाती थी कि उसका पती इस बच्चे से मिले उन दोनों का केस जब कोट में चलता है तो अदालत एक फैसला लेती है कि बच्चे की जो कस्टेडी है वो तो मा के पास ही रहेगी लेकिन जो बच्चे का पिता है वो हर संडे आकर इससे मिल सकता है और इस चीज में जो सूचना सेट है वो दखल अंदाजी नहीं करेगी अब सूजना सेट बताती है कि साहब मेरी जो नफरत थी अपने पती को लेकर वो इतनी बढ़ चुकी थी कि उसके सामने मेरी जो ममता थी वो हार गई मैंने अपने बच्चे को इसलिए मार डाला ताकि जो मेरा पती है वो उससे ना मिल सके वह बताती है कि आठ तारीक को जब सामको मैं आती हूँ अपने होटल रूम में वहीं पर रात के लगबग आठ नो बजे मैं अपने बच्चे को जान से मार देती हूँ और इसके बाद मैं सोचती हूँ कि गुवा तो मेरे लिए पूरी तरह से अंजान है मैं इसकी लास को कैसे ठिकाने लगाउंगी इसी कारण से मैं इस लाज को एक बैक के अंदर रखती हूं और उसको पर थोड़े से कपड़े रखती हूं और कपड़े रखने के बाद रिसेप्शन पे फोन करती हूं कि मुझे अरजेंट लिए कैप चाहिए क्योंकि अगर मैं एरोपलेन के जरीए जाती है यानि कि हवाई जाज के जरीए जाती तो सामान की चेकिंग होती है और सेकैनिंग के दोरान ये पता चल जाता है कि इस बैक के अंदर एक डैड बोडी है और मैं कोई गलत काम कर रही है और मैं पकड़ी जाती इसी वज़े से मैंने कैब बुक की और कैब बुक करने के बाद मैं सीधा बैंगलोरू में जाकर इस बच्चे की डैड बोडी को ठिकाने लगाने वाली थी अब दोस्तों इस घटना को सुनने के बाद आपका भी दमाग हिल गया होगा आखर वो कैसी मा होगी जो जरासी नफरत को लेकर अपने ही बच्चे को इतनी बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया उसने कहां पर रह गई है इंसानियत आखर एक मा ही अपने बच्चे की कातिल बन गई इस कहाणी के अंदर माता कुमाता हो गई अपनी नफरत को लेकर अपने ही बच्चे को मौत के घाट उतार दिया केबल इसलिए कि ताकि उसका पती उससे ना मिल सके बला ऐसी भी क्या नफरत जो अपने ही बच्चे की मौत का कारण बन जाए तो दोस्तों ये कल्योग है आप लोग साबदानी से रहें सतर्कताते रहें और किसी भी रिष्टे में इतनी दरार ना पढ़ने पाए कि ऐसा कुछ कांड हो जाए बागी दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा और आप इस घटना के बारे में क्या कहना चाते हो आपकी रहें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो लोगों के साथ सेयर कर सकते हो बागी वीडियो चलगता वीडियो को लाइक और सेयर जरू करें मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ने टॉपिक के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत जै हिंदुस्तार